नमस्कार न्यूस वोल्ड इंजिया आप देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ स्वाती आ रहे हैं स्वागत है आप सभी का फटाफट खबरों में चातिसगर के दंतेवारा में बड़ा नकसली हमला हुआ है इसमें 11 जवान शहीद हो गए हैं आपको बता दे के दंतेवारा के अरंदपुर में डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ट फोर्स को लेकर जा रहा है वहान पर IED हमला हुआ शहीद जवानों में 10 DRV के जवान और एक ड्राइवर शामिल है हमले को लेकर सियम उपेश भगेल ने कहा कि नकसलियों को छोड़ा नहीं जाएगा उत्राखन के कैबरेन मंत्री चंदेन रामदास का निधन हो गया है अल्मोडा से बागेशवर पहुशने के बाद अचाना कुल की तब्यद बिगड़ गए यहां फर्स फ्लोर के फ्लाट में आग पता ही जा रही है घटना के बाद आसपास के इलाके में हटकम मच गया इस बारे में सूचना पर पुलिस और प्रशासन को दी गई जिसके बाद फायर ब्रिगेट की गाड़िया मौके पर पहुशने के बाद फायर फाइटर्स निकड़ी में शकक के बाद आगपर काब पाया आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट शेली अब्रोय और मौहमद इकबाल अदिली के मेयर और डिप्टी मेयर बंचुकी है उन्हें दूसरे साल के लिए निर्विरोध चुल लिया गया है क्योंकि बीज़पी के दोनों कैंडिडेट शिखा राय और इसी के साती सुनी पांड़ी ने चुनाव के एन पहले अपना नामांकन वापिस ले लिया था बीज़पी के और से आरोप लगाया गया कि आम आदमी पार्टी सविधान के तहत काम नहीं कर रही है पंजाब के पूर मुखी मंतरी प्रकाश दिंग बादल का मंगलवार को निज़पी के थे के डीसी पी राजय शुदेव ने कहा कि स्कूल परिसर में अभी तक कोई संदेगत वस्तू नहीं मिलने से कोई खत्रा नहीं है स्थिति समानने हैं वंग डिस्पोजल स्कॉर्ज डॉक्स को और से कि साथी स्वाच टेम स्कूल की मारतों को सैनिटाइस कर रही है उमेश पालात्याकारन मामले में पुलिस को अब शाहिस्ता परवीन की तलाश वर शाहिस्ता की तलाश में यूपी के कई शहरों मेर शापिमारी चल रही है लेकिन कई दिन बीट जाने के बाद भी वो पुलिस की गिरफ से बाहर है सुत्रों के मुताबिक पुलिस को जानकारी मिली ही के शाहिस्ता परवीन पती अति कैमत और बेटे असत की कब्र पर बहुत सकती है ऐसे में पुलिस प्रशासन अलज हो चुका है महिला पहलवानों के यौनों तपिरन मामले में FIR दर्श करने में आनकानी करने वाले दिली पुलिस के अधिकारियों पर कारवाई हो सकती है दिली महिला आयो के अध्यक्षिय स्वाती मालिवाल ने खिलाडियों की सेक्शुल हरस्मेंट के शुकायत पर FIR ना दर्श करने वा यात्रा शुरू होने से पहले के दारनाथ में बड़ा हाथसा हो गया जिसमें हलिकॉप्टर के पंक्की के चपेट में आने से युवा की मौत हो गई इसको अखिल भारतिय अखाड़ा परिश्रत के अध्यक्ष मेंत रविंदर पूरी ने बड़ा संकीत मानते हुए उत्राखन सरकार को चिताया और कहा कि यात्रा से पहले हुए इस हाथ्टे से सरकार को सबग लिना चाहिए शेहरी शेत्रों में पूरा प्रबंधन का निरिक्षन करने आए भारत सरकार के सहयोंकत सचे वेरूपा मिश्रा ने गड़ी खाना शेत्र में अब शेष्ट प्रबंधन इसे के साती सो विधास दीवर ट्रीटमेंट प्लांट साहित सफाई वेवस्ता का निरिक्षन किया इसके उप्राम्त उनोंने श्रावस्ती में शराव और मादक प्रदार्तों के तसकरी रोकने के लिए श्रावस्ती पुलिस लगातार कारवाई कर रही है वहीं दंपर चालक और क्लीनर की दर्वनाक मौत हो गई घटना की सूचना लगते ही पुलिस मौके पर पहुचे और डंपर में फसे चालक और क्लीनर को निकालने में चुट गए हर दोई में नस्दीक की रानों दुकान में चोड़ी की घटना को अंजाम दिया गया मामला CCTV कैमरों म यहां के जनता ने पारशद सुनील नैनवानी को बड़े ही अच्छे अंतराल के साथ यहां से चुनाव जिताया था जनता को उमीद थी कि पारशद उनकी उमीदों पर खरा उतरेंगे लेकिन हुआ उसकी बिल्कुर एकदम उलट पारशदे चुनाव जितने के बाद बहु बड़े ही को नल्या कोड लाया गया तो नल्य कूट नयाय परिस्तर में पुलिस ने उसको सील कर दिया था विश्णोई को घुजात अटEस ने नल्या में प्रत्रम शीडी नयाय में मुर्जिस्ट्रेट के अदालक में नयाइदीश एम्शुकला के समक्षपेश किया था गुजात सरकार के सुशासन के 20 वर्ष पूरे होने पर राज भर में स्वागत सप्ता का आयोजन किया गया, उसके तहत एमदाबाद जिले के विभिन तालुकों में भी स्वागत कारिक्रम चल रहा है, उसके तहत ग्राम विकास एजंसी एमदाबाद के देश्यक एम देशाय क कि अध्यक्षता में धुलेरा तालुका का एक स्वागत कारिक्रम आयोजन किया गया, इसकारिक्रम में तीरा आवेतकों के प्रशनों को सुनकर सकरात्म समाधान निकाला गया, यूपी की योगी सरकार की पुलिस की डर्से बदमाश्टों में खौफ साफ दिखाई दे रहा कि साहब मुझे गोली मत मानना, मैं गैंस्टर आक्ट का परादी हूँ, साहब मुझे की रफ्तार कर लो, पिलीवीत में अध्यापक पिता के ओनाहर बेटे ने हाई स्कूल की परिक्षा में प्रदेश में तीसरी रैंक पाकर जन्पत का नाम रोशन किया है, अध्यापक को चातर प्रकर सिंग ने फिर चानवे दश्मन में आट शूनी प्रतीशत अंक हासल कर जिला टॉप करने के साथ प्रदेश की टॉप 10 सूची में नौव अस्थान हासल किया है, मोगर शहर में देरात पुरानी बस्टैन में किराने की दुकान में अग्यात कारणों के चलते आ अधेरी वक्ति को मेडिकल में वर्ति कराया गया, यूपी के आपकारी मंत्री नितिन अगरवाल ने, बुखे मंत्री के बयान, यूपी में अब नौ दंगा सब चंगा पर अखिले श्रादव के कटाक्ष पर बड़ी प्रतिक्रिया दी है, सपा मुख्या पर हमला करते नहीं हुआ, और एन अगर निकाय चुनाव को नशीला बनाने के लिए नेपाल से लाई जा रहा है, नौ करोड की चरस, तीन तसकरों समेत और एया पुलिस अधिक्षक, चारू निगम के नितित में पुलिस ने ग्रफतार किया है, पुलिस ने आरोपियों के पास से स्वागत सतकार के तैयारियों में चुटे हुए थे, वहीं जिला बंचायत अधियक्ष शकुन सिंग के पुत्र और भाजपा योवा निता एक मजबूर पिता को मदद का आश्वासन देने का कारे कर रहे थे, घाय इरन का मुरत अवस्ता में मिला शव पानी के तलाश में जंगल से हिरन निकला था, खुतों के काटने से मौत के अश्रंका जताई जा रहे है, लोगों ने पुलिस और वर्विभा को सूशना दे, उसके बाद सूशना पर पहुचे पुलिस और वर्विभा की टीम ने शपको कब से में लेकर मामले की जांश परताल शुरू करती है मुगे मंतरी योगी आधेतनात को जान से माने की धंकी मिलने के मामले में कानपर पुलिस ने आमीन नाम के शक्स को गरतार कर लिया है, आमीन अपनी गल्फरंड के पिता को किसी वज़स से फसाना चाहता था, जिसके लिए दो दिन पहले उसने उनका मुबाइल चोरी किया और फिर उसी मुबाइल फोन से आसीम ने डायल 112 पर धंकी भरा मेसेज भीज दिया, बदायू जिले के विसौली में नगर निकाई चुना सुरक्षा दिश्टिगात, मजस्ट्रेट और पुलिस ने चेकिंग के दौरान कार्ट सवारों से 6,20,000 रुपे बरामत की पुलिस क सौराब गंगवार ने उतर प्रदेश में दूसरा अस्तान प्राप्त किया है, आपको बता दे कि सौराब गंगवार बिसलपूर कजबे के ही सरस्वते विद्या मंदिर इंटर कॉलिज में पढ़ाई करते हैं दुनिया भर में सबसे बड़े बोट की रूप में जाने जाने वाले डिले उतर प्रदेश के हाई स्कूल और इंटर की परिक्षाओ को रिजल्ट खूशित हो चुका है, इस बार भी हर बार के तरह चातराओं नहीं, चातरू के अपेक्षा बाजी मारी हैं, जहां हाई स्क मिलते ही, कोतवाली प्रबारी निरिक्षक नरीज कुमार महीफोर्स के साथ मौके पर पहुँचे, घटने सलका निरिक्षन किया गया, शब्पो कफजे में लेकर पंच दामा भर के पॉस्पोर्टम के लिए भीजा गया, बस्ति जनपत के बहादुर ब्लॉक के धौरहार ब बदादे कि इसके अलावा नाधी पार करने का और विकल्प नहीं है, यूपी बोट की हाई स्कूल एवं इंटर्मीडियेट परिक्षा को परिणाम खुशित हो चुका है, वही महाराजगंच के बच्चों ने अपनी मेहनत के बल पर पूरे प्रदेश में अपना पर्चम ले राया हैं, इंटर्मीडियेट बोट की परिक्षा में पंडित दिन दयाल, इंटर्मीडियेट कॉलेज महाराजगं की छात्रा सुन्या गुपता ने 96.40 ने अंक प्राप्त कर प्रदेश में छटवा इस्थान हासल किया, यूपी बोट का रिजल्ट शुक्रवार दोपह प्राइर बाद घुशत किया गया, हाई स्कूल और इंटर्मीडियेट का रिजल्ट आते ही, कहीं खुशी और कहीं गम का महल दिखाए दिया, हाई स्कूल में लड़कों में आदर्श प्रताब ने आपको बता दे के 96.67 फीज़ी और लड़कियों में खुशी आदव ने 94. दियारी मज़़ूर में हलकी कहां सुनी के बाद एक मज़़ूर ने दूसरे मज़़ूर के सरयाम ज्रेल क्यांप रोल पर धारदार हतियार से हत्या कर दी, जिस जगा हत्या हुई वो जगा तो कुतवाली की नजदीग बताई जा रहे है, घटना के तुरंद बाद पुलिस मौके पर पहुँचे और शक को कबसे में लेकर सीयची विजवाया, हत्या के बाद आजपार स्वेत्र में संसरी फैल गई, हर्दोई उपी पुलिस भले ही जुद दुरूस्त कानून व्यवस्ता को लेकर बड़े-बड़े दावे करती है, लेकिन उतर प्रदेश के हर्दो से सक्रिय कारिकरता है, वो मामला तिंदवारी नायकर पंचायत का स्वेका है, बिजली कितार के चपेट में आने से एक युबा की मौत हो गई घटना बाइड के गभाजी के मुवाडा गाफ की है, आमोधरा के गभाजी के मुवाडा गाफ के घटना जहां पर घटना से परचकार वोटरों की राए जानी है कि आखिर सम्हल में कैसा शेयर्मेन हो चाहां जनता ने शे बार से लगातार विधायक इखवाल महमूत की पत्नी को चुनावी मैदान में उतारने पर कहा है कि विधायक ने श्वेत्र में कभी काम नहीं कराया तो अब उनकी पत्नी चुना परचबादी पार्टी ने अंसारी समाज को ना कोई पद और ना ही कोई टिकर दिया है हमेशना अंसारी समाज के अंधिकी की गई है चबकि अंसारी समाज पूरी जिले में लगभग 2,24,000 है यूपी के पिली भीत जनपद में अपने संसादी श्वेत्र में एक दिवस्ते दोरे पर पहुंचे भाषबासांसत वरून गांधी ने अमरिया श्वेत्र में जनसभा कर एक बार फिर किसानों, सवेदा कर्मियों, महिलाओ और बच्चों के बहतर भविश के लिए चंचर सताई है, यहीं नहीं उन्होंने एक बार फिर तंच करस्ते हुए कहा कि भश्ताचार देश को अंदर से कुकला कर रहा है, आलंगी हो चुकाई की पॉस्त मौटम कराने के लिए भी रिश्वर देनी पड रही है, बीजपी की मेर प्रतियाशी प्रमिला पांडे के बेटे अ दरसल उन्होंने अपना क्नोटिंग ब्रांड फोला है, उसकी हर तरफ तारीफ हो रही है, उन्होंने अपना लक्षरी स्टीट वेर ब्रांड डी यह वो लॉंच किया है, हाल ही में इस ब्रांड की टीजर की एक चलक दिखाई दी थी, अब इसका पूरा टीजर रिलीज कर साथ एक्टर समान्था रूत प्रभू इसक्ट चर्चा में है, दरसल आक्टरस का दसफी क्लास का रिपोर्ट कार्ड सुशल मीजा पर वाइरल हो रहा है, किसी ने उनका रिपोर्ट कार्ड लिग कर दिया, जिस पर लिपोर्ट कार्ड सामने आया, लोग एक बार फिर आपके तौर पर लिखा है कि वो स्कूल की एसिट थी, बॉलूर आक्टर समान खान इंडूस्ट्री के बेहदी चर्चूद आक्टर है, विस सिर्फ अपनी आक्टिंग ही नहीं बलकि अपनी दर्या दिली के लिए भी जाने जाते हैं, कई बात देखा गया है कि उन्होंने नियू कमर्स और ना जाने कितने सलेफ्स को अपने प्रोजेक्ट में काम दिया है, बात चाहे फिल्म में साथ काम करने की हो या फिर मदद करने कि सल्मान खान हमेशा ही आगे रहते हैं, अभी हाली में उन्होंने बिग बॉस 13 फिल्म शेनास गिल को अपनी लिटर्स फिल्म किसी का भाई किसी की जान में रेब्यू करने का मौका दिया, अब खबरे आ रही हैं कि सल्मान खान इसी सीजन में एक और ex-contestant को अपनी अगली फिल्म में मौका देने वाले हैं, दरसल लेटेस्ट मीजा रिपोर्ट के दावा किया जा रहा है कि सल्मान खान अपनी फिल्म सल्मान खान ने अपनी रिलीज के पांशमें दिन्यानी की मंगलबार को 7.70 करोड का कारोबार किया, जिसके बाद फिल्म का फुल कलेक्शन अब 15.34 करोड रुपे हो चुका है, वहीं सल्मान खान की फिल्म वर्ल बाइट 100 करोड से जादा की कमाई कर चुकी है, मल्टी स्ट इन सब के चलते सल्मान खान जमकर सुर्खिया बटोर रहे हैं और एक और चीस इच उसके लिए सल्मान खान सुर्खियों में है, वह है उनकी दुबाई ट्रिप दरसल भायजान इस वक्त दुबाई में है और सलमान खान के दुबाई ट्रिप का एक लेटर्स वीडियो सूचल मीज़ा पर सामने आया है इस वीडियो में सलमान खान फैंस के साथ शादी और पत्नी पर मर्जाब करते दिख रहे हैं सलमान खान के मस्ती भरे जवाब सुरकर फैंस खुब हूटे कर रहे हैं दरसल सलमान खान ने दुबाई ड्राकर एक एवेंट में हिस्सा लिया थो और इस वीडियो में सलमान खान नीचे खड़े अपने चाहने वालों से बाक्रित कर रहे है वीवो ने वीवो X90 सीरीज को भारत में आकरकार लांच कर दिया है सीरीज में दो स्मार्टपोन वीवो X90 वीवो X90 प्रो शामिल है X90 सीरीज को मार्केट में पहले से मौजोद वीवो X80 सीरीज के एकसेसर के तॉर्ट पर पेश किया गया है X90 series camera पर focus करती है Vivo X90 में 130 Hz refresh rate 2800 x 1260 resolution के साथ 6.78 inch का immolated display देखने को मिलता है जो बहतर visual अनुवब प्रदान करता है Realme ने अधिकारिक तोर पर अपने Realme 11 series के launching date की पुष्टी कर दी है हलाकि कंपनी ने अभी तक खुलासा नहीं किया है कि सीरीज में कितने स्मार्टफोन होंगे आपको बता दे कि रिपोर्ट्स के मताबिक Realme 11 series में शुरुआत में तीन मॉजल पेश किये जाएंगे तुसमें Realme 11, Realme 11 Pro और Realme 11 Pro Plus फोन शांबल होंगे Realme ने अपने अधिकारिक Vivo handle पर फुलासा किया है कि Realme 11 series के स्मार्टफोन को 10 माई को चीन में लॉंच किया जाएगा आपको बदा दे कि उमीद है कि Realme आने वाले दिनों में Realme 11 स्मार्टफोन के डिजाइन और इसी के साथ ही स्पेसिफिकेशन को टीज करना शुरू करतेगी WhatsApp अकाउंट मेटा के स्वामित वाले मेसेजरिंग प्लाटफोर्म WhatsApp अपने ग्रहकों को कई सो विधायों प्लत कराती है और इसके साथ ही प्लाटफोर्म समय समय पर नए नई फीचर्स की भी खुशना करती रहती है इसे बीच WhatsApp ने यूजर्स को एक और बड़ा तौफा दिया है